Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं atgrade Abhyas pustika 2023-24 कक्षा 6 के विषय अंग्रेजी के पार्ट 6 का संपूर्ण हल इस वीडियो में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। साथ ही साथ अर्धवार्षिक पेपर जो आपके होंगे त्रैमासिक, उनका सोल्यूशन भी यहाँ पर किया जाएगा। यदि आपने एक से लेकर यहाँ पर पाँच पार्ट तक का हल नहीं देखा है तो वीडियो के लास्ट में आपको यहाँ पर प्ले लिस्ट मिल जाएगी, तो उसमें आप संपूर्ण पुस्तक का हल एक साथ में देख सकेंगे, वो भी एक पार्ट से लेकर एंड तक। तो आइए इस वीडियो हम देखते हैं पार्ट 6, जिसका नाम है लेसन द टेस्ट। तो यहाँ पर इसके हम क्वेश्चन लगाने वाले हैं, ऑब्जेक्टिव पहले, फिर इसके बाद क्वेश्चन आंसर देखेंगे। तो पहला प्रश्न देखिए क्या लिखा है, who was the teacher of Pandav and Kaurava princess, यानी पांडव और कौरव के प्रिंसेस जो थे राजकुमार, उनके गुरु कौन थे? तो वाल्मीकि, यहाँ पर द्रोणाचार्य, या फिर कृपाचार्य, या फिर दुर्योधन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, द्रोणाचार्य, जो यहाँ पर आपको लिख लेना है। Second question, who got the first chance to shoot in the right eyes of the world, यानी पहला शूट करने का अवसर किसे दिया गया? नकुल, अर्जुन, युधिष्ठिर या भीम? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो सी लिखेंगे युधिष्ठिर। तो यहाँ पर अच्छे से आपको लिखकर कंप्लीट कर लेना है। पहले वाले का हमारा ऑप्शन था बी सही, इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। तो अच्छे से इसको कंप्लीट कर लीजिए। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं तीसरा। तो ये लिखा है प्रश्न नंबर 3। तो देखिए क्या लिखा है, who saw the tree its branches green leaves yellow fruits and the birds. तो इसका सही आंसर हो जाएगा दुर्योधन। तो अच्छे से लिख लीजिए। इसके बाद what type of test did Guru Drona give the Pandav princess. तो इसका आंसर देख लीजिए। तो यहाँ पर अच्छे से दिख रहा होगा आपको, तो यहाँ पर अच्छे से कंप्लीट इसको कर लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर टेस्ट क्या था, तो अच्छे से aiming at the birds eyes, ये आपका टेस्ट था यहाँ पर। इसके बाद देखिए क्या लिखा है, write the constructed form of you will. तो इसका हो जाएगा यू विल, अच्छे से कर लेना है इसको अच्छे से कंप्लीट। तो यहाँ पर यू विल को आपको यहाँ पर कंस्ट्रक्ट करना है, तो किस प्रकार से लिखेंगे, बाय ओ यू, ओ विल में से यहाँ पर कॉमा लगा के डबल एल इस प्रकार से लिख देंगे, जिस प्रकार से आपको यहाँ पर दिख रहा है। तो ये हो जाएगा यू विल, इसको बोलते हैं यूल, दोनों को मिक्स कर देते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं बच्चों, छठवां, ये लिखा है आपका प्रश्न नंबर 6। तो देखिए क्या लिखना है इसमें, Write the plural of the following words. Mouse और मंकी का हमें प्लूरल बनाना है, तो इसका हो जाएगा माइस, एम आई सी ई, और इसके बाद मंकी। फाइव क्वेश्चन आंसर लिखे हैं, एक से दो शब्दों में आंसर देने हैं यहाँ पर। तो पहला प्रश्न हमारा क्या दिया गया है, हु वाज, यहाँ पर देना है, देखिए who was the prince who saw the bird's eye only, यानी वह कौन सा राजकुमार था जिसे केवल बर्ड की आंख दिखी। तो यहाँ पर लिखेंगे Arjun was the prince who saw the bird's eyes only. तो यहाँ पर केवल आपको इतना याद करना है अर्जुन, तो अर्जुन याद कर लेंगे। इसके बाद आपको पूरा इसी क्वेश्चन में से लिख लेना है। तो इसको याद करना बिल्कुल सरल है, हु की जगह पर केवल अर्जुन लगा देना है और पूरा आंसर वही हो जाएगा क्वेश्चन का क्वेश्चन। इसके बाद अगला देखते हैं बच्चों आठवां प्रश्न। तो ये रहा प्रश्न नंबर आठ। इसमें क्या करना है आपको देखिए, तो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रश्न नंबर आठवां, देखिए क्या लिखा है, what was the target in the test. तो टेस्ट में क्या टारगेट था, तो यहाँ पर आ बर्ड्स आइज, क्या था, आ बर्ड्स आइज, ठीक है। तो यहाँ पर इसका केवल यही लिखना है आ बर्ड्स आइज, तो इसका आंसर हो जाएगा, वो आपको पूरा क्वेश्चन में से ही यहाँ पर लिख देना है। इसके बाद अगला प्रश्न देखते हैं, why did Guru Drona not allow Yudhishthira, Bhim and Duryodhana to shoot, यानी क्यों मना किया इन सब के लिए कि आप लोग बाण नहीं चलाएंगे। Because all the princes failed to concentrate on the target, क्योंकि उन्होंने अपने टारगेट पर लक्ष्य अच्छे से नहीं साध पाया था। अगला प्रश्न है हमारा दसवां, दसवां देखेंगे। तो दसवां प्रश्न है the youngest brother won the first prize in the swimming. तो यहाँ पर ये देखिए अच्छे से इसका आंसर लिखेंगे कंपटीशन। यहाँ पर लिखना है rewrite the sentence using the opposite the word of underline. तो यहाँ पर इसका हमें अपोजिट लिखना है, तो इसका लिखेंगे, यानी आपको यहाँ पर यंगेस्ट की जगह पर क्या लगाना है, oldest, O L D E S T. तो ये स्पेलिंग लगा दीजिएगा यंगेस्ट की जगह पर, तो आपका पूरा आंसर बन जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, तो ये रहा हमारा अगला प्रश्न ग्यारहवां। तो ग्यारहवां देख लीजिए, what moral did Guru Drona give to princess at the end of the story, यानी लास्ट में कहानी के अंत में क्या शिक्षा दी। तो यहाँ पर लिखेंगे Guru Drona gave to the princess at the end of the story always keep Your eyes focused on an on the goal या target, then only will you be successful in the life. तो यहाँ पर उन्होंने कहा कहानी के अंत में कि आपको केवल अपनी आँख को अपने टारगेट पर रखना है, इसके बाद आप हमेशा अपने जीवन में सफल रहेंगे, आपको कोई नहीं हरा पाएगा।
किसी भी कक्षा की एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका जो आपको यहाँ पर मिली है 2023-24 में भरने के लिए सभी कक्षाओं के यहाँ पर अपलोड कर दी गई हैं। कक्षा 4 से लेकर 8 तक की सभी पुस्तकें, गणित, हिंदी, अंग्रेजी जितने भी आपके सब्जेक्ट हैं, तो किसी भी सब्जेक्ट का यदि आपको हल चाहिए तो किस प्रकार से करेंगे संपूर्ण हल को यहाँ पर डाउनलोड और यहाँ पर देखेंगे वीडियो। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर जाकर इस सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा, इस प्रकार से ये इस काला हो जाएगा और यहाँ पर ये घंटी दिखने लगेगी। इस पर जाके आपको दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, यहाँ पर इसके बाद आपको यहाँ पर ये नाम दिख रहा है तैयारी जीत, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको इस प्रकार से इंटरफेस दिखाई देने लगेगा। यहाँ पर इस प्रकार से दिखाई देगा। आप में यहाँ पर जाकर क्या करना है, यहाँ पर तीसरे, यहाँ पर चौथे नंबर पर आपको दिख रहा होगा प्ले लिस्ट। यहाँ पर ये प्ले लिस्ट दिख रहा है, इस पर जाके आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आपको आगे दिखाई देगा। तो यहाँ पर ये पुस्तकों के नाम आपको यहाँ पर दिखने लगेंगे। जो भी यहाँ पर पुस्तकें आपकी यहाँ पर कक्षा 6 अंग्रेजी या एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का संपूर्ण हल, ये कक्षा 5 की अंग्रेजी पुस्तिका का संपूर्ण हल है और यहाँ पर ये 8 भी, तो सभी पुस्तकों के यहाँ पर हल डाल दिया गया है। तो आप इन पर क्लिक करेंगे जैसे ही तो उस विषय के संपूर्ण पाठ यहाँ पर खुल जाएंगे। जैसे यहाँ पर हम कक्षा पाँचवीं का देखते हैं तो यहाँ पर देखिए कक्षा पाँचवीं के सभी पाठ यहाँ पर खुलकर आ गए हैं। अब इन पर आप जिस भी वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस पर आप क्लिक करेंगे और वो वीडियो प्ले हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप सभी पुस्तकों का हल देख सकते हैं।
प्रश्न नंबर बारहवां देखते हैं। तो ये रहा हमारा क्वेश्चन नंबर 12 है। तो इसमें क्या दिया गया अच्छे से देखिए। According to you what kind of qualities should a teacher have. आपके अनुसार शिक्षक में क्या-क्या गुण होने चाहिए। तो according to me following kind of qualities should a teacher have होने चाहिए। Strong communication skills, strong knowledge and a solid education, disciplined and professional. तो ये इसके आंसर हो जाएंगे, अच्छे से इसको लिख लीजिएगा। यहाँ पर आपको प्लेलिस्ट दिखेगी, तो आप इस प्लेलिस्ट पर क्लिक करके सभी पार्टों के आंसर एक साथ में देख सकते हैं। तो यहाँ पर दिख रहा होगा, अच्छे से देख लीजिए। यदि आपको कोई डाउट आता है तो कमेंट में जाकर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।